आज मैं आपको बताऊंगा कैसे जो है आप अपने MIA1 के फोन में जो रिसेंट्ली लीक्ट वर्जिन है Android 8.1 Oreo का जो मैं मैं के सीकूर्टी पैच के साथ आ रहा है उसको कैसे अपने फोन में इंस्टॉल कर सकते हैं मैं इस वीडियो में सिर्फ आपको इंस्टॉलेशन प्रोसे क्या काम नहीं करें तो चलिए देखते हैं सब्सक्राइब कीजिए टेक्नोबस.net चैनल को और बेल आइकन को तुबाना ना भूले ताकि सबसे पहले लेटेस्ट टेक अपडेट्स आपको मिल सकें सबसे दिखा लिता हूं कि हमरे पास MIA1 का फोन है और इसको हमने जो एंट पास आके यह देखा रहे होंगे आप मैं को पता चले कि अपडेट किया है कि नहीं ताकि आपको पता चले कि अपने फोन अपडेट किया है कि नहीं तो सिस्टम में जाकर आपको अबाउट वोन में आपको दिखा जिता हूं यह दिखिए मॉडल है MIA1 Android version 8.1.0 और यह में स हैं सब्सक्राइब जो जाना है इसको आपको टीडिर पीघकवरी के तुरू हिंस्टो'll करना पड़ेका अगर आपको पता नहीं है कि फोन लिंक में दे दिए दिया है उसको अपने फोन में सेव कर लेना है अपने फाइल में जाके आपको इसको अपने फोन को टीड़ रिकवरी मोट पर बूट करना उसके लिए करींगे अप जो पावर का बटन इसको प्रेस करेंगे और थोड़ी दिर में आप जब आपका फोन बढ़ाते है अपने फोन की उसको प्रेस करना है और सब्सक्राइब को प्रेस करेंगे थोड़ी देर तक फाइव सेकंड्स के लिए अपका फोन वाइबरेट करेंगा और कुछ ऐसी स्क्रीन आएगी और थोड़ी दिर में आपका जो फोन यहां से आप इस फाइल को जाके कर सकते हैं सिर्फ आपको इस फाइल को फ्लेश करना है और आप असानी से अपने फोन को अपडेट कर सकते हैं मैं को पूरा प्रसेश काम कर रहा है क्या काम कैसी इंस्टॉल करना है इसको थोड़ा सी टाइम लेता है टी रिकवरी मोड में जाने के लिए देखिए जैसे करें है कि यह कि इंस्टॉल वाइब बैकप रिस्टोर माउट स्थोड़ी सेटिंग्स में स्काम करें तो अभिए पारे होंगे कुछ शूप्ष्ट देख पारें है इस इंस्टॉल वाइब इंस्टाल भाइप से इडवांस आप उस पर फिर ब्रसके संथे जब करेंगे इंड्वांस वाइप कaffe करना है यहां इस फॉफिछ उप्ष करेंगे सेDAW र खौक रख नो ङूट करना है और ऑफ उसको शुक्त करेंगे इंटरेनर इंटज स्टोरीड करेंगे तो आlaus आपने सेव करें कि तो आपके करना है इसको को वाइब कर देना है जैसे स्वाइब हो जाएगा आप इस हों पर जाएंगे और इंस्टाल ने दो आएंगे और जो फाइल आपने सेव की थी यह वह फाल थी लेक्ट वर्जन है स्टॉक वर्जिन का सेकंड लास्ट वाइल आप देख पारें इसको क्लिक करेंगे और स्वाइब टुकंफर्म फ्लैश करेंगे अब थोड़ी दिर में यह फाइल फ्लैश होगी और निरबावरी टू तुरी मिनिट्स लेगी आपके फोन में फ्लैश होने करने के बाद फ्लैश होने के बाद कुछ नहीं करना है आपको दो अप्शन देखने को भी लेंगे फ्लैश कम्प्लीट होते ही कि रीबूट सिस्टम और वाइप कैच आप रीबूट सिस्टम करके अपने फोन को रीबूट कर लेंगे और उसके बाद थोड़ी तेर में जाए कि कैसे इसको इंस्टॉल करना होता है क्या की चीज़ आपको पहले करनी पड़ती है तो आपको फिर से पतायता हूं यह स्टॉक रिवर्ग रिकवरी पे काम नहीं करेगा आपको अपने एमाइवन के फोन में पहले को इंस्टॉल करना पड़ेगा उसी के बाद आप इस रोम को अपने फोन में फ्लैश कर सकते हैं अदर्वाइस आप इस रोम को फ्लैश नहीं कर पाएंगे माना जा रहा है जो इसका स्टेबल वर्जन है कुछ दिनों आने वाला है उसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्यों कई लोगों के यह कहना है कि इस प्रोम में सब्सक्राइब कर लीजेगा और प्लीज दबा लिजगा ताकि आपको नोटिफीकेशन मिलते रहें आपको अपडेट मिलते रहें कोई बीबी अपडेट आपसे चूटेना ताकि कोई भी अपडेट पाना चाहते हैं वह आप छूटन पाईंए और अपको लीटस्ट इस तरीके से कुछ फाइलों को फ्लेश करेंगा अब देख पाने होगा जिसके फ्लेश हो जोगा मैंने पहले ही कहा था कि दो आप्शन देखने को बिलते हैं वाइप कैस्ट आलविक और रीबूट सिस्टम अब रीबूट सिस्टम पर क्लिक करेंगे यहां पर डून इंस्ट उसके बाद आप इस रोम को अपने फोन में असानी से यूज कर पाएंगे तो भी आप देख पारे होंगे हमारे पास एमाई की स्क्रीन है अब यह देखें एंड्रोइड वन का जो लोगो होता है वह हमारे फोन पर आ चुका है ब्राइटनेस बहुत जाद है तो आप देख आप अब हमारे पास सेट अप कर लेता हूं फटा फट एक बार तकि आपको शीदा जाकर दिखा सको मैं सारी स्कीप कर देता हूं ताकि इसमें काफी टैम ने लगे बस आपको सारी सीज़ें आप सेट अप भी कर सकते हैं मैं सेट अप इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं चाता हूं कि आपको जल्दी जल्दी दिखा सको कि हमारे फोन जो है ठीज तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है तो यह कि इस तरीके से तो असको चोब कर सकते इंग हो वह섯ी सिर्फोत कर सकते हैं यहां इसको सेड़ सकते हैं इसको सेड़ा biggest Education यह देख यह हो गया आप मॉडल MI1 Android version 8.1.0 security patch 5 में 2018 तो इस तरीके से आप असानी से एंड्रोइड एरियो 8.1 अपडेट का आपने MI1 में इंस्टॉल करते हैं तो मीद करता हूं आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा और ऐसे वीडियो अपडेट्स पाने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब के लिए थैंक यू टेक केर बाबाए